डियर स्टूडेंट, बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे चैनल maths विद प्रदीप में। आजकल आप लोग NCERT के क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं और आप देख रहे हैं कि इसी NCERT के क्वेश्चंस में हम एक तरफ से सभी एक्सरसाइजेस पर काम कर रहे हैं। अभी तक हम लोगों ने 3.1, 3.2, 3.3 पर चर्चा कर लिया था। अब इस समय 3.4 पर बात कर रहे हैं। 3.4 के सारे क्वेश्चंस मैंने यहाँ लिख रखे हैं। आइए देखते हैं इसमें क्या क्या दिया गया है। देखिए, पहले क्वेश्चन पर बात करें तो निम्न के सार्वगुणनखंड ज्ञात किए। सार्वगुणनखंड का मतलब होता है common factor निकालना होता है, है कि नहीं? तो common factor निकालने का मतलब हुआ कि 20 और 28 के common factor कौन है। इसके लिए तो आपको 20 और 28 के दोनों को पहले फैक्टर कर लेने चाहिए और फिर दिख जाएगा कि कॉमन इसमें से क्या है। मैं दिखाता हूँ। अगर हम 20 को फैक्टर करें तो इसका मतलब 20 किन किन संख्याओं से विभाजित होगा, तो 1 से होगा, 20 से होगा, 2 से होगा, 10 से होगा। याद करिए हमने समझाया था आपको, 3 से नहीं हो रहा है, 4 से कटेगा और 5 से कटेगा, ठीक है ना। और इसके अलावा 20 किसी संख्या से नहीं कटेगा। अब जरा 28 के बारे में भी बात कर ले। 28 1 से कटेगा, 28 से कटेगा, 2 से कटेगा, 14 से कटेगा, 4 से कटेगा, 7 से कटेगा और किसी से नहीं कटेगा। अगर आप ध्यान से देखें तो हमारे पास 1, 2 और 4, तो आप ये देख सकते हो कि 1, 2 और 4 ये हमारा common factor बन गया। मेरे ख्याल से आप समझ गए होंगे कि इनको फैक्टर करने के बाद ये हमको बताना होता है कि किन किन संख्याओं से ये दोनों संख्याएं कौन कौन सी ऐसी संख्याएं जिससे दोनों संख्याएं कट रही थी। तो हमारे पास मिल गई 1, 2 और 4। आपका पहला सवाल का जवाब हो गया इसका। अगर हम 15 25 की बात करें तो 15 को अगर हम फैक्टर करते हैं तो बनेगा 1, 15, 3, 5। और 25 की बात करें तो ये बनेगा 1, 25 और 5। तो आप देख रहे हैं कि एक यहाँ है, एक यहाँ है, 5 यहाँ है, 5 यहाँ है, यानी हम कह सकते हैं कि 1 और 5 दो संख्याएं ऐसी हैं जो इन दोनों का सार्वगुणज कहलाती है, ठीक है। अब अगर अगले सवाल बात करें 35 और 50, बताइए 35 और 50 को अगर हम फैक्टर करें तो क्या पाएंगे। 35 का मतलब किससे किससे विभाजित होगा, 1 से और 35 से, और फिर 5 से और 7 से, ये 35 की विभाज्यता होगी। अब दूसरा क्या है, 50। 50 देखिए तो 50 कई संख्याओं से कटेगा, 1 से कटेगा, 50 से कटेगा, 2 से कटेगा, 25 से कटेगा, 3 से नहीं कटेगा, 5 से कटेगा और 10 से कटेगा और किसी से नहीं कटेगा। तो आप देखें 1, 5 और कुछ मिला नहीं मिल रहा, 1 और 5 इसका भी आया कि दो संख्याएं 1 और 5 है जो दोनों को काट रही हैं। इसी को सार्वगुणज कहते हैं, सार्व मतलब common factor. अब चलिए छप्पन एक सौ बीस के बारे में सोचा जाए। छप्पन किससे किससे कटेगा। छप्पन के बारे में बात करें तो 1 से कटेगा, छप्पन से कटेगा, दो से कटेगा, अट्ठाईस से कटेगा, तीन से नहीं कटेगा, चार से कटेगा और चौदह से कटेगा, पाँच छः सात से कटेगा। देखो ये छप्पन की इन इन संख्याओं से विभाजित होगा। अब क्या है, 120 है। और जरा देखा जाए 120 किससे किससे विभाजित होगा, एक से होगा, 120 से होगा, दो से कटेगा और साठ से कटेगा, फिर तीन से कटेगा और तीन चौके बारह, चालीस से कटेगा, फिर चार से कटेगा और किससे कटेगा, चार, तीस चौका एक सौ बीस, तीस, फिर पाँच से कटेगा, पाँच किससे कटेगा, चौबीस बार में, छः से कटेगा, बहुत सही, कै बार में, बीस बार में, सात आठ, और उसके बाद आठ से कटेगा पंद्रह बार में, और दस से भी कटेगा, दस से कटेगा बारह बार में, उसके बाद नहीं कटेगा। बहुत अच्छे कॉमन मिल रहे भाई। तो अच्छा, आप लोग यह महसूस कर रहे होंगे क्या कि इसको हमें कहीं लिख कर दिखाना चाहिए था। याद आ रहा है पहले का एक और एक दो और चार कहीं लिख दूँ ना, नहीं, ए का क्या क्या आया उत्तर, एक दो चार है, बी का क्या क्या उत्तर है, ये पता चला कि बी आप उत्तर तो बताए ही नहीं। आपको एक इंटरेस्टिंग बात बताएं, एक जगह कहीं मैं पढ़ा रहा था तो बहुत देर बाद एक स्टूडेंट खड़ा हुआ और उसने कहा कि सर आप एक पूरे क्वेश्चन में यानी कि सोल्यूशन में आंसर कहाँ लिखते हैं, जहाँ लिखते हैं वहाँ पर आप निशान बना दिया करिए, हम जान नहीं पाते कि इसमें से आंसर कहाँ होता है। तो <laughs> इसलिए हम लिख दे रहे हैं कि कहीं ऐसा ना हो कि वो सिक्स क्लास वाले बच्चे जो हैं वो ये सोचने के है कहाँ गया यार, आंसर तो कहीं लिखा नहीं। तो अब चलो हम सी का आंसर लिखने जा रहे हैं। तो सी में आप देखें तो एक मिल रहा है कॉमन, दो मिल रहा है, और क्या मिल रहा है, चार मिल रहा है, और क्या मिल रहा है, सात नहीं मिल रहा, आठ मिल रहा है, और क्या मिल रहा है, चौदह नहीं मिला, चौदह नहीं मिला, अट्ठाईस नहीं मिला, छप्पन नहीं मिल गया, एक दो चार आठ, इसमें मिल रहा एक दो चार आठ, इतनी संख्याएं मिल रही है जो दोनों को काट रही है, है कि नहीं। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये बहुत मज़ेदार है कि किन किन संख्याओं से ये संख्याएं कट रही हैं। common factor आप जानते हैं, यही common factor आगे चल करके आपको आ, उसमें LCM HCF में बहुत मदद करेगा अगर आपका common factor तैयार हो गया तो। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न के साथ गुण गुणनखंड ज्ञात कीजिए। सेम कहानी है। अब चार आठ बारह के बारे में बात करें, अगर हम चार के बारे में बात करें तो एक दो और चार, आठ के बारे में बात करें तो एक दो चार आठ, और बारह के बारे में बात करें तो बारह है, एक दो तीन चार छः बारह।
अब कह रहा सार्वगुणज बताओ, तो बताओ पहले का उत्तर क्या होना चाहिए। हम यहाँ ए लिख दे रहे हैं, है ना। क्या रहा, एक मिल रहा कॉमन, दो मिल रहा कॉमन और चार मिल रहा कॉमन। आप कह सकते हैं एक दो चार इसकी सार्वगुणज है। चलिए पाँच पंद्रह पच्चीस का देखा जाए। पाँच किससे कट रहा, एक से और पाँच से। पंद्रह किससे कट रहा, एक तीन पाँच पंद्रह। और पच्चीस किससे कट रहा, एक पाँच और पच्चीस। आप देख रहे हैं कि एक और पाँच तीनों में कॉमन मिल रहा है, यानी बी का आंसर क्या हो जाएगा, एक और पाँच। ठीक है, तो हम लोगों ने यहाँ तक देख लिया दूसरा सवाल तक। अब हम तीसरे पर बात कर रहे हैं। आइए, तीसरा क्वेश्चन है आपका कि निम्न के प्रथम तीन सार्वगुणज ज्ञात कीजिए। सार्वगुणज का मतलब होता है छः और आठ। अब देखो छः और आठ ऐसी कौन सी संख्या है जो छः से भी कट जाए और आठ से भी कट जाए, उसी को सार्वगुणज कहते हैं। इसको आगे चलकर हम लोग LCM भी कहेंगे। तो सार्वगुणज बताओ, छः और आठ दोनों से कटने वाली संख्याएं कौन कौन है। अगर आप ध्यान से दें तो छः का पहाड़ा पढ़ें, छः छः दूनी बारह, छः तीन अठारह, छः चौक चौबीस, ऐसे पढ़ते हैं। और आठ का पहाड़ा पढ़ें, आठ दूनी सोलह, आठ तीन चौबीस। तो आप क्या देख रहे हैं कि चौबीस ऐसी संख्या है जो तीनों दोनों संख्याओं में कॉमन मिल पा रही है, यानी कि छः के गुणज में भी है और आठ के गुणज में है, इसलिए चौबीस को सार्वगुणज कहा जाएगा। अब कह रहे हैं प्रथम तीन सार्वगुणज बताइए, तो हम कह सकते हैं प्रथम तीन चौबीस, चौबीस दूना अड़तालीस और चौबीस तिया बहत्तर। और चौबीस का पूरा का पूरा टेबल एकदम ऐसे ही किया जा सकता है, समझ पा रहे हैं। बारह अट्ठारह के बारे में सोचिए, बारह और अट्ठारह, तो आपको ऐसी संख्या सोचना है कि जो बारह के गुणज में भी हो, बारह के टेबल में भी हो, अट्ठारह के टेबल में भी हो। ऐसा करने के लिए बताऊं आपको तरीका कि आप जो बड़ी संख्या हो उसका पहाड़ा शुरू करिए। अट्ठारह, अट्ठारह दूना छत्तीस, बारह से कट जाएगा, हाँ कट जाएगा, तो इसका मतलब छत्तीस इन दोनों का सार्वगुणज हो गया। अब अगर छत्तीस सार्वगुणज है तो छत्तीस के आगे कुल मिलाकर तीन लिखना है और छत्तीस लिखना है, छत्तीस दूना बहत्तर हो जाएगा, छत्तीस तिया एक सौ आठ मिल जाएगा। ये लिखा ना, प्रथम तीन सार्वगुणज बताइए, तो सार्वगुणज जब मिल जाए तो उसको लेकर तीन बार बता देना। कितनी संख्याओं का ग्रुप मिलता जा रहा। चौथा सवाल है कि सौ से छोटी ऐसी संख्याएं जो तीन और चार के सार्वगुणज हो। बताओ भैया तीन और चार के सार्वगुणज कौन कौन होंगे। तीन और चार के टेबल में चार का पढ़ा पढ़ो, चार दूनी आठ, चार तीन बारह, बारह तीन से कट रहा है, जी हाँ बारह मिल गया हमको। तीन और चार का सार्वगुणज मिल गया बारह। अब, अब बारह है तो बारह को लेकर के हमें चलना है और कहाँ तक चलना है, सौ के पहले तक। तो चलो देखते हैं, बारह, चौबीस, छत्तीस, अड़तालीस, साठ, बहत्तर, चौरासी, छियानवे। देखो अब इसके ऊपर जाएंगे तो सौ के पार निकल जाएंगे, नहीं जाना है, सौ के पहले तक आना है। तो आपका ये चौथा सवाल का उत्तर आ गया, ये रहा।
देख रहे यानी सार्वगुणित जब मिल जाए तो उसका टेबल करते जाएं और कहाँ तक जाना है, बारह से अरे सौ के पहले तक जाना है। अब ये सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सी संख्या सह अभाज्य। सह अभाज्य का मतलब को प्राइम होता है, इसका मतलब जिनके बीच में जो common factor हो केवल एक हो बस, और कोई संख्या common factor ना हो। चलो पंद्रह अट्ठारह और पैंतीस के बारे में बताएं, अच्छा लगेगा। वैसे आप देख करके देख करके ही बता सकते हैं, लेकिन मैं आपको करवा के दिखाता हूं कि सह अभाज्य हम उसी को कहेंगे जिसके बीच केवल एक संख्या एक कॉमन हो बस, और कोई संख्या कॉमन ना हो। तो 18 को जब हम पहला जब हम ए निकालते हैं तो इसमें है 18 और 35। तो 18 का जरा कॉमन करो, 18 1 2 3 और इसके बाद 6 9 और 18 से कट रहा है, और 35 किससे कट रहा है, एक पाँच सात और पैंतीस से कट रहा है। जरा बताओ इन दोनों संख्याओं में कॉमन क्या है, केवल एक। देख रहे हैं आप, केवल एक कॉमन है, इसीलिए इसको हम कह सकते हैं यह संख्याएं सह अभाज्य हैं, है ना। ऐसे ही पंद्रह और सैंतीस देखेंगे तो यह भी संख्या सह अभाज्य मिल जाएगी, क्योंकि संख्या सैंतीस अपने आप में खुद ही prime number है, यानी उसको तो फैक्टर हो ही नहीं सकता। एक और पैंतीस ही इसका फैक्टर मिलेगा, और इसके मान लो कई मिल जाएंगे तब भी केवल कॉमन एक ही मिल पाएगा। तीस और चार सौ पंद्रह इसमें देखा जाए ये ये सहअभाज्य नहीं हो सकता, क्योंकि अगर आप देखो तो एक से तो कट ही रहा है, पाँच से दोनों संख्याएं कट रही हैं, इसलिए ये नहीं हो पाएगा। देखो ये हम हटा दें, क्योंकि ये कॉमन ये क्या कहते हैं सह अभाज्य यानी को प्राइम में नहीं हो सकता, क्योंकि यह संख्या एक के अलावा पाँच से भी विभाजित हो रहा है। हमको सहअभाज्य में क्या चाहिए, जो संख्या केवल एक से ही जो कॉमन हो दोनों में बस। सत्रह और अड़सठ ये भी नहीं हो सकता, क्योंकि सत्रह के टेबल में अड़सठ है, यानी ये दोनों संख्याएं एक से तो कट ही रही हैं और सत्रह से भी कट रही हैं, इसलिए ये भी नहीं हो सकता। इसमें चले 216 215, हाँ ये हो सकता है। मैं बताऊं, दो लगातार संख्याएं सहअभाज्य होती हैं, कोई भी दो संख्याएं पाँच छः तेरह चौदह अठारह उन्नीस, कोई भी दो लगातार संख्याएं मिल जाए तो वो अपने आप सहअभाज्य होती हैं, एकदम ध्यान में रखिए। इक्यासी और सोलह ये भी सहअभाज्य है, क्यों है, क्योंकि ये तीन के पावर फोर है, ये दो का पावर फोर है, कोई भी संख्या एक के अलावा कॉमन नहीं मिल रही है, तो यानी इसको भी हम सहअभाज्य मानते हैं। तो ये सहअभाज्य हो गया, ये सहअभाज्य हो गया और ये सहअभाज्य, इतनी संख्याएं हमको सहअभाज्य प्राप्त हो गई। अब छठवां देखें, एक संख्या पाँच और बारह, पाँच और बारह दोनों से विभाज्य है, किस अन्य संख्या से यह सदैव विभाजित होगी?
भैया पाँच और बारह अगर दोनों से विभाज्य है तो ये समझो कि पाँच गुणे बारह मतलब साठ, तो साठ से तो उसे कटना ही कटना है। जैसे याद करो जब हम छः की विभाज्यता बता रहे थे तो जो संख्या दो और तीन से कट रही थी वो छः से तो उसे कटना ही कटना होगा। ऐसे ही जो संख्या पाँच और बारह से विभाजित होगी उसको तो साठ से कटना ही कटना होगा। बस ध्यान रखना चाहिए कि ये दोनों संख्याएं को प्राइम होना चाहिए, क्योंकि अगर हम कहें तो जो संख्या चार और छः से विभाजित होगी क्या वो चौबीस से विभाजित होगी? नहीं विभाजित होगी। छत्तीस के बारे में सोचिए, चार और छः कॉमन क्या कहते हैं को प्राइम नहीं है, इसलिए यहाँ पर नियम लागू नहीं होता। ये नियम केवल वही लागू होता है जहाँ पर संख्याएं को प्राइम होती हैं, यानी बारह और पाँच आपस में को प्राइम है, इसलिए बारह और पाँच से विभाजित होने वाली जितनी भी संख्याएं हैं वो बारह पच्चीस साठ से अवश्य विभाजित होंगी। और आखिरी सवाल है आपका, एक संख्या बारह से विभाज्य है और कौन सी संख्याएं हैं जिनसे यह संख्या कट जाएगी? अच्छा बताओ, जो संख्या बारह से कट जाएगी वह किन किन संख्याओं से कटेगी? तो बारह को तोड़ लीजिए, बारह किससे किससे कटता है? एक, दो, तीन, चार, छः और बारह। तो जो संख्या बारह से विभाजित होगी वह इतनी संख्याओं से जरूर विभाजित हो जाएगी, क्योंकि ये सारी संख्याएं बारह के ही अपने गुणनखंड है। तो जब बारह से कट जाएगी तो इन सब सारी संख्याओं से कट जाएगी। तो देख रहे हैं कि ये एक्सरसाइज आपका कितना मस्त था, बहुत आसानी से इसके सारे क्वेश्चन आपने देख लिए। और अभ्यास जरूर करिएगा, क्योंकि इस तरह से जो संख्याओं का प्रैक्टिस होगा वो आपके बहुत काम आएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।